उदम सिंग का जनम 26 दिसंबर 1899 को पंजाब के संगरूर जिले के सुनाम में हुआ था। उदम सिंग का असली नाम शेर सिंग कमबोज था और उनके पिता का नाम एहल सिंग कमबोज था। उदम सिंग के पिता उपली गाओं में रेलवे क्रोसिंग पर वाच्मेन की नोकरी कर जब उधम सिंग बहुत छोटे थे तो उनके माता पिता की मृत्य हो गई जिसके बाद वो और उनके बड़े भाई मुक्ता सिंग दोनों को अनाथालय में रहना पड़ा अमरिसर का सेंटरल खालसा नाम का वो अनाथालय एक सिख संस्थान था इसलिए दोनों भाईयों का पालन पोशन सिखों के बीच हुआ और उनका नाम बदल कर उधम सिंग और सादू सिंग रख दिया गया अभी कुछ समय ही बीटा था कि उनके भाई सादू सिंग भी 1917 में दुनिया को छोड़ कर चले गए अब उधम सिंग अपने परिवार में अकेले ही रह गए थे साल 1918 में अपनी दस्मी की पढ़ाई पूरी करने के बाद उधम सिंग ने अनाथालय को छोड़ दिया था वहां रहते हुए उधम सिंग ने आर्ट्स और क्राफ्ट्स में पूरी महारत हासिल कर ली थी अमरे सर के जलियां वाला बाग में एक जनसभा बुलाई गई थी इस जनसभा में हजारों लोग शांती पूर्वक ढंग से सरकार की नीतियों का विरोध कर रहे थे इसी जनसभा में उधम सिंग और उनके कुछ दोस्त वहां आये लोगों को पानी पिलाने की सेवा कर रहे थे इसी बीच बिटिस सरकार के एक नुमाइंदे जनरल डायर ने जलियां वाला बाग को चारों और से गेर लिया उस बाग से बाहर निकलने का एक ही रास्ता था जिस पर डायर के हत्यार बंद सैने खड़े थे दूसरी और हजारों की संख्या में निहत्थी भीड थी जिस पर जनरल डायर ने बिना किसी चेतावनी के गोलियां चलाने का आदेश दे दिया इस हत्यागान में पंदरा सो के करीब लोग मारे गए थे और हजारों की संख्या में लोग घायल हुए थे इस पूरी घटना को उदम सिंग ने बहुत करीब से देखा था उस वक्त पंजाब का गवर्नर माइकल और ड्वायर था और भीड पर गोलियां चलाने का आदेश जनरल डायर ने दिया था इस घटना ने उदम सिंग को अंदर तक जखचोड कर रख दिया था जिसके बाद उदम सिंग ने खुद को आजादी के आंदोलन के लिए समर्पित कर दिया उदम सिंग 1924 में गदर पार्टी से जुड़ गए थे आजादी की लड़ाई के लिए पैसा जुटाने के मकसद से उदम सिंग ने दक्षिन अफरीका, जिंबावे, ब्राजील और अमेरिका तक की यातराई भी की थी 1927 में वो भारत लोटाए थे और अपने साथ आजादी की लड़ाई में भाग लेने के लिए कुछ नए साथियों और अंग्रेजों का मकाबला करने के लिए रिवॉल्वर और गोला बारूद भी लाए थे उदम सिंग को रिवॉल्वर रखने के जुर्म में आम्स एक्ट 1927 के तहट गिरफतार कर लिया गया था जिसके बाद उन्हें पांच साल जेल की सजा सुनाई गई थी उदम सिंग की जिन्दगी से जुड़ी ये बात आपको जरूर सुननी चाहिए अंग्रेजों ने भारत पर इतने सालों तक राज किया तोकि उनकी पोलिसी थी कि लोगों को आपस में लड़ा दो जिससे वो लड़ते रहें और उनका राज कायम रहे उदम सिंग जब जेल से आजाद होकर आए थे तो उन्होंने एक साइनबोर्ट पेंटर का काम करना शुरू कर दिया था उन्होंने अपनी उस शौप के लिए खुद का नाम राम मुहम्मद सिंग आजाद रख लिया था सिर्फ इसलिए ताकि लोगों में संदेश जाए कि सभी धरम एक हैं और बिटिस सेरकार भारतियों को आपस में लड़वा कर राज नहीं कर सकती 23 मार्च 1931 को अंगरेजी हुकूमत के द्वारा भगस सिंग को फासी दे दी जाती है उदम सिंग भगस सिंग को अपना गोरू मान दे थे भगस सिंग के शहीद होने के बाद 1935 में उदम सिंग कश्मीर पहुँचते हैं उदम सिंग भगर सिंग के पोट्रेट को अपने साथ रखते थे, वो करांती कारी राम परसाथ बिस्मिल को भी बहुत मानते थे, कुछ महीने कश्मीर में रहने के बाद वो लंदन पहुंच जाते हैं, लंदन जाने के पीछे उनका सिर्फ एक ही मकसद था, जलियाँ वाला ब पुशा में सामिल होते हैं, वो अपने साथ एक रिवोल्वर एक किताब में छुपा कर ले जाते हैं, और मोका मिलते ही ओडवायर पर छे गोलियां दाग देते हैं, इसमें एक गोली ओडवायर के दिल पर लगती है, जिससे मोके पर ही उसकी मोत हो जाती है, इसमें ओडवा 42 दिनों के बाद जबर्दस्ती उनकी हरताल को तुड़वाया जाता है अपनी ट्राइल के दुरान उधम सिंग कोड के सामने अपना पक्ष भी रखते हैं जिसमें वो कहते हैं मैंने ये इसलिए किया क्योंकि वो इसे डिजर्व करता था वो असली दोशी था वो मेरे लोगों की स्पिरिट को कुचलना चाहता था इसलिए मैंने उसे कुचल दिया मैं 21 सालों से उसे बदला लेने की कोशिश कर रहा था मैं खुश हूँ कि मैंने ये काम कर दिखाया है मैं मोद से नहीं डरता मैं अपने देश के लिए मर रहा हूँ मैंने लोगों को अंग्रेजी मैंने उनके खिलाफ प्रोटेस्ट किया जो कि मेरा करतव वैधा मेरी जनम भूमी के लिए मेरी मोद से बड़ा ओनर और क्या हो सकता है इसके बाद उन्हें फांसी सुना दी जाती है और 31 जुलाई 1940 को पैंटन विलेज जेल में उन्हें फांसी दे दी जाती है